वेल्कम तो कुकिंग विद गुर्की रत आज हम बनाएं के कुलर्ड पीजा रसीपी बहुत ही रेस्टी बनता चलिए हमारा कुलर्ड पीजा बनाना हम शुरू करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हमारी लिटेस्ट वीडियो सबसे पहले दिखने के लिए कुलर्ड पीजा बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है यह अनियन टमैटो मौजरेला चीज पनीर और थोड़ा सा हरा धनिया और ब्रेट के पीजिस इसके जगा पिजा बेस भी ले सकते हैं यह हमने एक पैन लिया है इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा ओल अब इसमें डालेंगे हम अनियन एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें डालेंगे हम टमैटो इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक नमक आप अपने टेस्ट के रिकॉडिंग जाधा कम कर सकते हैं थोड़ी सी रेट चिली थोड़ा सा गरा मसाला इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें डालेंगे हम रेट के पीसिस थोड़ा सा हरा धनिया अच्छे से मिक्स कर देंगे हम इसके ऊपर डालेंगे हम कैचप अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम अब इसमें डालेंगे हम पनीर के पीसिस अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम यह दिखे मारे स्टफिंग रेडी हो चुकी अब इसम बाउल में निकाल लेंगे यह हमने लिए हैं कुलड अब इसमें स्टफिंग करेंगे हाफ कवर करके इसमें डाल देंगे हम कैचप अभी इसमें डालेंगे मुजरेला चीज ऊपर से हम स्टफिंग बढ़ देंगे फिर से कुलड हमारे स्टफ हो चुके है इसके ऊपर डालेंगे मुजरेला चीज अभी पनीर को हम मैडिनेट करेंगे पनीर के ओपर डालेंगे हम थोड़ी सी कैचप अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी रैट चिली पाउडर अभी हम चीज के ऊपर पनीर के पीसिस रख देंगे अभी इसके ऊपर लगाएंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया अभी इसे हम रखेंगे माइक्रोवेब में धाई से तीन मिनट की सैटिंग पर हम इसे चलाएंगे यह ठीक है चीज हमारी मेल्ट होना शुरू गई अच्छे से हमारा कुलड पीजा कुक खोचुका, अभी से में बाद निकाल लेंगे यह देखें हमारा कुलड पिजा बनके रड़ी यह बहुत ही अच्छा बनाया यह बहुत ही डेस्य बनाया अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगई वीडियो को लाप किजये शेयर की जर्टिमेंट कीचे, थैंक्स वोचिंग।